कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, आखिरकार हमें Bitcoin का प्राइस 64,000 वाला जो रेजिस्टेंस था उसको ब्रेकआउट करता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। जो कि आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि Bitcoin का अब नेक्स्ट मूवमेंट क्या हो सकता है, किस तरीके से हम फ्यूचर स्टेट करेंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। उससे पहले जो हमने काफ़ी दिनों से एनालिसिस किया है उसका एक वीडियो क्लिप छोटा सा यहाँ पर प्ले करेंगे ताकि जो प्रीवियस एनालिसिस किया था वो और इस एनालिसिस को आपस में हम कनेक्टेड कर पाएँ।
स्टॉप लॉस के साथ, ठीक है। और जैसे टारगेट हिट होते हैं फिर प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं, एंट्री को क्लोज भी कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म ट्रेडर तो कहीं भी बाई कर सकते हैं, ठीक है। तो एंट्री क्लोज करने के बाद आपको वेट ये करना है कि क्या है 200 M A and 100 M A. देखिए दोनों एम ए साथ ही में आ रहे हैं, 63 से लेकर 64,000 डॉलर के बीच में ही यहाँ पर गेम आपको देखने को मिलेगा। 64,000 डॉलर से दूर डेली टाइम फ्रेम के अंदर कैंडल क्लोजिंग कर लेता है तो फिर आगे हम सोचेंगे कि ट्रेड किस टाइप से लिए जाए, उसका भी मैं सेटअप आपको प्रोवाइड करूंगा। अभी सिंपल है कि हम 63 की ओर जा रहे हैं और कुछ ऐसी न्यूज भी है कि भाई ये रेजिस्टेंस है वो टूट सकता है। वेल कि कुछ ऐसे इशारे मुझे देखने को मिले जो कि मैं अभी बताने वाला हूँ, कौन से इशारे हैं कि ये रेजिस्टेंस टूटेगा और जैसे टूटेगा फिर हम 70 तक चले जाएंगे।
दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पर वीडियो क्लिप देख लिया होगा। अब आगे का जो एनालिसिस है वो हम यहाँ पे कर देते हैं। फिलहाल Bitcoin का प्राइस 64,200 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। डेली टाइम फ्रेम के अंदर हम चार्ट को देख रहे हैं, मतलब कुछ लंबा देख रहे हैं, 15 मिनट वाला नहीं है, 1 आवर्स वाला भी नहीं है, 4 आवर्स वाला भी नहीं है। डेली टाइम फ्रेम मतलब एक बड़ा टाइम फ्रेम के अंदर हम चार्ट देख रहे हैं। और अभी यहाँ पर जो ब्रेकआउट मिला, हम जो बात कर रहे थे काफ़ी दिनों से, वो मिला है 100 S M and 200 S M A. ये रेड लाइन दिख रहा होगा, ये वाइट लाइन दिख रहा होगा। अब देखिए वाइट लाइन से प्राइस ज़्यादा दूर यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहा होगा, अभी इसके ऊपर टिका हुआ है और वीकेंड भी चल रहा है, तो थोड़ा यहाँ पर वेट एंड वॉच वाली बात है, जो कि ये वीकली के अंदर 64,000 डॉलर के आसपास क्लोज कर देता है तो मैं भी बेटर पॉजिटिव रहेगा। और ट्रेड की मैं बात करूंगा तो ट्रेड लेने के लिए भी यहाँ पर थोड़ा मेरे हिसाब से वेट करना चाहिए। अगर आपके पास कोई ट्रेड बन रहा है तो अपने हिसाब से, अ, एसएल के साथ आप ट्रेड ले सकते हैं, बट मुझे ऐसा लगता है कि ये ब्रेकआउट यहाँ पर देखने को मिला है 100 M A and 200 M A का जो ब्रेकआउट देखने को मिला है, उसके बाद मुझे लगता है कि एक बार के लिए मार्केट यहाँ पर रिट्रेसमेंट कर सकती है। रिट्रेसमेंट कहाँ तक आएगा, मुझे लगता है तब तक मार्केट के अंदर जो रिट्रेसमेंट आएगा, प्रीवियस वाला अब जो रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट का काम करेगा। चार्ट के अंदर आप देख रहे होंगे कि चार्ट देखे किस हिसाब से चला है। इस जोन के अंदर मार्केट ने बार बार ट्राई किया है, इसको ब्रेक किया और एमए को भी ब्रेक किया। तो मुझे लगता है कि डेली टाइम फ्रेम के अंदर मार्केट इसके ऊपर रिट्रेसमेंट कर सकती है। वेट कीजिएगा, शॉर्ट नहीं करना है, कंफर्मेशन के साथ ऊपर के एरिया के अंदर हमें ट्रेड करना है। वेट कीजिए, ठीक है। सिंपल और सिंपल यहाँ पर मैं कहता हूँ कि यहाँ पर थोड़ा वेट करना बनता है। जो मार्केट यहाँ पे आएगी रिट्रेसमेंट करने के लिए, तो ये जोन हो सकता है सिक्सटी थ्री थाउजेंड डॉलर से लेके सिक्सटी टू थाउजेंड डॉलर के बीच में, सिक्सटी टू से लेके सिक्सटी थ्री थाउजेंड डॉलर के बीच में। तो यहाँ पर एक अच्छा और सेफ एंट्री बन सकता है और फिर आपका एसएल चला जाएगा 61 के आसपास, ठीक है। सेफ एंट्री बनेगा अगर मार्केट घूम के इसके ऊपर रिट्रेसमेंट करती है तो यहाँ से अगेन ऊपर के ट्रेड करना है, क्योंकि वो रिट्रेसमेंट रहेगा। मार्केट कोई बड़ा ब्रेकआउट करती है तो मार्केट एक बार रिट्रेसमेंट करती है। प्रीवियस वाला जो रेजिस्टेंस था उसके ऊपर सपोर्ट बनाने की कोशिश करती है। देख सकते हैं यहाँ पर रेजिस्टेंस लेने की काफ़ी कोशिश की, फिर बड़ी कैंडल ने यहाँ पर ब्रेकआउट किया, दो दो रेजिस्टेंस ब्रेक हो गए। एक तो ये भी एक रेजिस्टेंस यहाँ पे ले रहा था और एमए का रेजिस्टेंस था, दो दो रेजिस्टेंस वो ब्रेक किया। अब रिट्रेसमेंट आएगा तो चार्ट के ऊपर आ सकता है, ठीक है। यहाँ पर भी देखिएगा 30 जून के आसपास यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लिया था मार्केट ने, फिर काफ़ी नीचे चली गई थी, तो अब ये रेजिस्टेंस है वो सपोर्ट का काम करेगी, ठीक है। तो फिर मार्केट कैसे चलती है मैं यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। छोटे टाइम फ्रेम के अंदर दिखाता हूँ ताकि और आपको आइडिया लगेगा। फोर आवर्स टाइम फ्रेम के अंदर बता देता हूँ कि अब मार्केट में किस हिसाब से यहाँ पर हमें मार्केट आगे देखने को मिल सकती है। तो मार्केट जो रिट्रेसमेंट करेगी तो हल्का फुल्का नीचे आके फिर इस तरीके से मार्केट ऊपर जाने के चांस मुझे लगते हैं। या तो फिर अगर ऐसा नहीं होता है तो ट्रेड कहाँ से लेनी है, अगर ऐसा नहीं होता है तो अभी मार्केट ने जो हाईएस्ट पॉइंट बनाया उससे ब्रेक करना है मार्केट को, मतलब उससे भी एक नया हाईएस्ट पॉइंट बनाना है, उसके ऊपर कैंडल क्लोज करना है। हाईएस्ट पॉइंट बना है 64,900, मतलब अब मार्केट सीधा 65 के ऊपर चली जाती है तो भी आप ट्रेड ले सकते हैं। बट दोनों साइड कंफर्मेशन हुआ, अगर रिट्रेसमेंट करती है तो भी हमें कंफर्मेशन मिला कि हम 62 से लेके 63 के बीच में कहीं ट्रेड बनाएंगे, और एसएल का भी मैंने बता दिया, ठीक है। ये पहला यहाँ पर हमने ट्रिक का यूज़ किया। दूसरा ट्रिक की बात ऐसा नहीं होता है, रिट्रेसमेंट नहीं करती है मार्केट और सीधा ऊपर जाती है, तो बात बनेगी 64,900 डॉलर से ऊपर ऊपर निकलना शुरू होती है तो फिर वहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं, बट कैंडल का क्लोजिंग चाहिए, 65 से ऊपर क्लोजिंग चाहिए, ठीक है, फोर आवर्स टाइम फ्रेम के अंदर फिर आप ट्रेड ले सकते हैं। और मार्केट का मोमेंट क्या हो सकता है, जैसे रिट्रेसमेंट वगैरह कंप्लीट हो जाता है और मार्केट ऊपर चलना शुरू होती है तो जो आपका directly seventy thousand dollar, sixty nine से लेकर सेवेंटी थाउजेंड डॉलर तक हम मार्केट को यहाँ पे देखेंगे। सिंपल एनालिसिस, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। वन साइड बताया, ऊपर का बताया। अभी यहाँ पर वीकेंड भी चल रहा है तो थोड़ा वेट करना है, या रिट्रेसमेंट करने दो, या फिर जो बड़ा कैंडल है उसका हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करने दो। दो चीज़ों से आप कंफर्मेशन के साथ ट्रेड ले पाएंगे, सीधा लेंगे तो यहाँ पर थोड़ा रिस्क बढ़ जाएगा, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर हम एमए को भूल जाए और सिंपल चार्ट के अंदर हम एनालिसिस करें तो चार्ट कुछ पहले ट्रिंगल के अंदर था, डेली टाइम फ्रेम के अंदर इस टाइप से ट्रिंगल बन रहा था। Bitcoin का चार्ट है, आप देख ही पा रहे होंगे।
मार्केट देखिए ऊपर सपोर्ट ऊपर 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 जा रहा था। अगस्त महीना यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्यारह तारीख के आसपास Bitcoin fifty four thousand dollar आया, फिर मार्केट ऊपर गई और नीचे आई तो फिर 56 तक ही आया, ज़्यादा नहीं आ पाया। अगेन ऊपर गया, अगेन नीचे आया तो 58, फिर 60 और ऊपर एक ही जगह के ऊपर रेजिस्टेंस ले रहा था। अब कोई चीज़ बार बार टकराएगा तो क्या होगा, वो टूट जाएगा। तो यहाँ पर एक ही जगह के ऊपर बार बार मार्केट ट्राई कर रही थी, ट्राई कर रही थी, ट्राई कर रही थी, तो एक बार टूटना ही था। और नीचे सपोर्ट था, ऊपर ऊपर जा रहा था, एक जगह के ऊपर नहीं था, तो ये मजबूत है हम कह सकते हैं। और ऐसे ट्रिंगल बिल्कुल ऊपर से ब्रेक करते तो यहाँ पर ब्रेक किया, ठीक है, बड़े लेवल पे ब्रेक किया। अब यहाँ पे रिट्रेसमेंट का हम वेट कर रहे हैं, क्या रिट्रेसमेंट आता है या दूसरा कैंडल भी ये पहले कैंडल को क्रॉस करके ऊपर क्लोज कर लेता है। सिंपल ये बन रहा है, एक कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट जो कि मैंने बताया सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर। अब ये दूसरा या तीसरा कैंडल 65 से ऊपर निकलता है तो सिंपल है कि भाई रिट्रेसमेंट के बिना ही मार्केट ऊपर जाना चाहती है। बट मैक्सिमम टाइम मुझे जितना एक्सपीरियंस है कि कोई ऐसे ट्रिंगल या तो कोई सपोर्ट रेजिस्टेंस बड़े होते वो ब्रेक होते तो एक बार के लिए मार्केट रिट्रेसमेंट करती है। तो वेट कीजिए 63 टू 62,000 डॉलर के बीच में यहाँ पे आप ट्रेड भी ले सकते हैं। और ये ट्रिंगल का अंदर का जो एरिया रहेगा, ये बड़ा कैंडल लगा है उससे नीचे का एरिया है वो आपका एसएल एरिया बनेगा। बाकी दोस्तों लास्ट में यहाँ पर एक मैं फ़ायदा आपको करवा रहा हूँ, जितने भी हमारे सब्सक्राइबर्स है लास्ट में यहाँ पर देखेगा, एक एक्सचेंज के अंदर एक फ़ायदा हो रहा है कि अगर एक्सचेंज के अंदर आप 200 यूएसडीटी डिपॉजिट करते हैं तो आपको 50 डॉलर का बोनस मिलेगा। देखिए एक्सचेंज में ट्रैफिक कम है इसलिए अभी ये लोग अपने एक्सचेंज को ग्रो करने के लिए ऐसा कुछ कर रहे हैं। और एक्सचेंज रिस्की होती है तो आपको करना क्या है, 200 डॉलर डाल के तुरंत विड्रॉ कर लेना है, समझ रहे हैं, अगर आपको रिस्की लगता है तो, वरना अगर ट्रेडिंग करना चाहो तो उसे आप रख सकते हैं। डिपॉजिट 200 यूएसडीटी करना है, इकट्ठा करना है, ना कम ना ज़्यादा, 200 या तो 201 भी कर सकते हैं, तो आपको 48 आवर्स के अंदर अंदर 50 डॉलर का बोनस मिलेगा। साइन अप करने के बाद नए यूजर्स को ही मिलेगा और आपको केवाईसी भी कंप्लीट करना पड़ेगा। देखिए 50 डॉलर काफ़ी होता है, बोनस मिलेगा और आप उसका यूज़ कर पाएंगे ट्रेडिंग के अंदर और प्रॉफिट को आप विड्रॉ भी कर पाएंगे। साइन अप के बाद तुरंत केवाईसी करना है और 48 आवर्स के अंदर ही आपको 200 डॉलर डिपॉजिट करना है। और अगर ये जो काउंटडाउन चल रहा है, आप साइन अप करते हैं और 48 आवर्स चला जाता है और फिर आप 200 डिपॉजिट करते हैं तो आपको ओनली पाँच डॉलर ही बोनस मिलेगा। अब कौन सा एक्सचेंज है वो भी बता देता हूँ। एक्सचेंज का नेम है Jumpex एक्सचेंज। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड करूंगा। ये स्पेशली फ्यूचर ट्रेड के लिए बनाया गया एक्सचेंज है और कॉपी ट्रेडिंग करने के लिए बनाया गया एक्सचेंज है। चूँकि मैं यहाँ पर कुछ एक्सपीरियंस कर रहा हूँ, मुझे ठीक ठाक लगेगा तो मैं इसके अंदर ट्रेडिंग करूंगा और आप मेरा ट्रेड है वो कॉपी कर सकते हैं। तो फिलहाल आप साइन अप करके रखें, बोनस चाहे तो 200 डॉलर डिपॉजिट कीजिएगा और ट्रेडिंग चाहे तो ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। बाकी जांच आपको करना होगा, एक्सचेंज सारे के सारे रिस्की होते हैं, ओनली ट्रेडिंग पर्पस। क्योंकि मैं अभी देख रहा हूँ कॉपी ट्रेडिंग के लिए अगर अच्छा रहा, फीस वगैरह में अच्छा रहा, क्योंकि काफ़ी सारे एक्सचेंज के अंदर कॉपी ट्रेडिंग तो हो रहा है बट फीस ज़्यादा जा रहा है, तो फिर यूजर्स का फ़ायदा नहीं है। अब यूजर्स 2-3 परसेंट प्रॉफिट कर रहा है, स्केल कर रहा है और फीस 5-6 परसेंट कटा जा रहा है, तो फिर प्रॉफिट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक्सपीरियंस कर रहा हूँ और मैं ट्रेडिंग करूँगा, तो साइनअप करके रखिएगा। अगर मैं ट्रेडिंग करूँगा तो मैं आपको बताऊँगा, टेलीग्राम के अंदर बताऊँगा और वीडियो के अंदर भी बताऊँगा, ठीक है। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है।